आप लोग सब खायरियस से होंगे वैसे तो पॉपकोन जो है वो बहुत ज़्यादा फ्लेवर की हम बना सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पे सिंपल फ्लेवर यूज़ का रही हूँ कि जो बहुत ज्यादा शोक से खाया जाता है अब सकता है फ्लेम मैंने वान कर दिया है एक मैंने कडाई ले लिए इसमें हम आयल चामिल कर देंगे आयल हमने इतना डालने के जो मकई के दानी है वो इसमें डूप जाएं आप मैंने नॉन स्टीक कर इसलिए यूज किया है कि मतलब इसका जिलेड़ हो शीशे का तो आसानी से पता चल देता है कि कि इतना जो है वो तैयार हो गए नहीं एक तरीका इसका यह भी आप देखें यह एक परना शुरू है सामने तो इसका मतलब है कि हमें इसे कवर कर देना चाहिए है कि तीन से चार मिनट में रेड़ी हो जाए है अब देखें अब आपका वाद थोड़ी थोड़ी काम होती मैंसूस हो रही है तो अब आप अपना अपना आफ को पूंपन हमारे रेड़ी है जी तो तयार है हमारे पॉपकॉन और इसमें से देखें तकरीबन सारे ही फूल गें कोई भी दाना ऐसा निए जो ना फूलो और आप इसे जूट राए कीजिएगा और अपने कमेंस भी दीजिएगा साथ में हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब भी करें शेयर भी करें और कमेंट्स भी दें अलग अलग आपको और आपके एरिकाना को हर किसन भी बिमारी और दुख से दूर रखें हमें अपनी दौाओं में याद रखें आप मुझे फेस्बूक अकाउंट और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और थैंक्स पर वाचिंग अला आफीस ट कर दो